कई बड़ी टेकनोलोजी कंपनीज आजकल अपना AI प्लाटफॉर्म की बेसिक सर्विस फ्री ओफर कर रही है जैसे ये Microsoft का AI प्लाटफॉर्म है Azure और IBM कंपनी का AI प्लाटफॉर्म है Watson Google का AI प्लाटफॉर्म है Google Cloud और Google Cloud में Dialog Flow एक आफरिंग है AI टूल को कैसे यूज करें ये आज बिल्कुल वैसे हो गया है जैसे कि MS Word को हम कैसे यूज करें कहने का मतलब है कि आपको MS Word का कोड कैसे चलता है ये नहीं पता पर आपको MS Word चलानी आती है या अगर मैं एक और उपमा दूँ तो आपको गाड़ी का engine कैसे काम करता है ये नहीं पता पर आपको गाड़ी चलानी आती है तो बिल्कुल वैसे ही आज के दिन बहुत useful skill है कि हम AI platforms जो ये बड़ी companies फ्री में offer कर रही है हम इनको use करना सीखें Artificial Intelligence और Machine Learning के बारे में सीखने का आज एक अच्छा तरीका है ये software जिसका नाम है Cognimates Cognimates software MIT Media Lab ने बनाई है और MIT Media Lab ने ही Scratch जो software है वो भी उन्हों नहीं बनाई है तो Cognimates actually Scratch के उपर एक layer है जो कि Scratch में AI और Machine Learning सीखने की एक opportunity देता है इस वीडियो में हम Cognimates platform को use करना सीखेंगे तो अगर आप Cognimates website में जाएं Cognimates.me और यहां जाकर आप पहले ये train models पर जाएं तो आपको दो options मिलती हैं एक आप AI models बना सकते हैं जो image based हैं या जो text based हैं इस वीडियो में हम image based AI यूज़ करके देखते हैं तो हम एक simple सा program बनाते हैं कि cats versus dogs यानि हम इस platform में कुछ cats और dogs की photographs upload करेंगे और फिर ये Cognimates जो platform है ये एक और AI clarify नाम की एक vision AI service को use करते हुए एक model को train करेगा जो की based on हमने जो images cats और dogs की डाली है वो model train हो जाएगा और उसके बाद अगर हम कोई और तस्वीर उसका डालेंगे तो वो AI machine अपने आप पता करने की कोशिश करेगी कि वो cat की है या dog की है सबसे पहले हमें clarify पर एक free account बनाना है तो clarify service में account create करने के लिए अगर आप ये sign up and get keys button क्लिक करते हैं तो यहाँ पर जाकर आपको ये form भरना है मैं ये अल्रड़ी भर चुका हूँ मैं अपने को clarify में sign in कर रहा हूँ तो हम अब clarify में हैं मैं login कर चुका हूँ और हम अब यहाँ पर अपनी एक first application create कर रहे हैं तो हम कह रहे हैं इसका नाम है cats versus dogs English doesn't matter basic workflow general create अब ये एक app बनी है और हमारे को इसमें से क्या चाहिए यहाँ जो ये API key generate की गई है हम इस API key को copy करके वापस cognomates में जाके यहाँ पर ये API key paste कर देंगे और ये हमें बोल रहा है कि API key set फिर यहाँ पर हमारे को अब अपना एक machine learning का model बनाना है जो की फिर clarify service को use करते हुए वो model train होगा तो हमें इसमें categories define करनी है तो हम पहली category बना रहे है cats और दूसरी category बना रहे है dogs मैंने internet से कुछ cats और dogs की images डाउनलोड करी है और अब मैं उनको इसमें add कर रहा हूँ images add करने के बाद हम अब step 4 पे कह रहे है train model तो error message कह रहा है कि हमारे को अपना नाम बदलना है तो मैं ये project का नाम बदल रहा हूँ और अब मैं images मैंने cats और dogs की images अपलोड कर दी है और अब मैं कह रहा हूँ train model तो अब ये model trained and ready है तो हम पहले यहीं पर इसको test करके देख सकते हैं model test करने के लिए हम एक picture डालेंगे जो हमने अपने test case में नहीं डाली थी ताकि हमें बता चले कि हमारा model recognize कर पा रहा है कि नहीं तो हमने ये एक dog की photograph डाली जो उपर हमारे sample set में नहीं थी और हमारा ये जो model हमने train किया है ये predict कर रहा है कि ये dog की photograph है और इस prediction में हमारी AI machine को 99% confidence है कि ये वाकई में dog की photograph है जो AI machines है वो confidence level पे काम करती है विच मीन्स कि अगर हमने कोई image इसमें डाली जो कि ना cat की है ना dog की है और अभी हम test करके देख लेंगे तो वो उसको किसी category में fit करने की कोशिश करेगा ये model पर वो कहेगा कि उसका confidence score बहुत कम है तो अब हम test करने के लिए यहाँ पर एक lion की photograph डाल रहे है तो वो कह रहा है कि this is a dog but उसका confidence score is hardly anything 0.02% AI machines इस तरीके से काम करती है कि वो predict करती है but what is more important is कि वो किस confidence से कह रही है कि उनको अपना जो भी उन्होंने prediction दिया है उस पे कितना भरोसा है तो हम program के अंदर इस तरीके की चीज़ यूज कर सकते है कि हम कहें कि केवल अगर confidence जो है वो let's say 90% से उपर है तब उस result को use करना अगर 90% से lower है या 80% से lower है तो उस result को मत use करना because हम confident नहीं है कि वो AI, हमारे AI model ने ठीक तरीके से काम किया है कि नहीं तो अब हमारा ये जो model है ये तयार हो गया है तो अब हम इसको जो cognimates का code lab है वहाँ जाके use कर सकते हैं अब हाँ